आइए अब हम Marg Jewellery Software का डेमो देखते हैं। सबसे पहले शुरुआत करते हैं परचेज से। सबसे पहले परचेज पे ट्रांजैक्शन करेंगे। जैसे किसी सप्लायर से हम चंदा अंजिया परमेश्वर कोई सप्लायर हैं, उनसे कोई Jewelry परचेज करते हैं, उनका बिल नंबर डालते हैं। जैसे हमने उनके उनसे एक डायमंड ब्रेसलेट परचेज किया है, उनका रेफरेंस नंबर यहाँ, बारकोड नंबर यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। इसके बाद सबसे पहले कि हम डालेंगे सेट या पीसेस, यानी ब्रेसलेट जैसे वन सेट है। यहाँ पे परचेज रेट गोल्ड का जैसे कि मैंने टू डेज गोल्ड रेट में डाला हुआ था, तो यहाँ पे वो ऑटोमेटिकली रिप्रेजेंट हो रहा है, जैसे twenty eight hundred rupees पर ग्राम। इसके बाद ब्रेसलेट का ग्रॉस वेट जैसे थर्टी ग्राम्स और प्योरिटी इसकी जैसे सपोज करते हैं कैरेट में हम चलते हैं तो हमने एटीन कैरेट यहाँ पे डाला। इसके बाद डायमंड कैरेट जैसे वन पॉइंट टू कैरेट इसके अंदर डायमंड लगा हुआ है और उसमें थ्री हंड्रेड पीसेस और वन पॉइंट टू कैरेट इसका वेट है। परचेज रेट सपोज करते हैं कि ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ पर कैरेट और सेल रेट है जैसे twenty five thousand rupees पर कैरेट के हिसाब से। इसका हैंडलिंग चार्जेस और यहाँ पे कलर और क्लैरिटी हम यहाँ पे डाल सकते हैं। जैसे हमने यहाँ पे डाला वी एस आई वन और राउंड कट है इसका। ये इन्फॉर्मेशन पूरी करने के बाद हम इस विंडो से बाहर आते हैं और इसी तरह से ब्रेसलेट में जो स्टोन लगे हुए हैं उस स्टोन का यहाँ पे वज़न हम डालेंगे। जैसे हमने यहाँ पे डाला three point four carat, three point four carat stone हमने यहाँ पे पुट किया, उसके पीसेस हम यहाँ पे डाल सकते हैं जैसे ट्वेंटी पीसेस। परचेज रेट जैसे फोर हंड्रेड रुपीज़ पर ग्राम, सेल रेट जैसे सेवन हंड्रेड रुपीज़ पर ग्राम। इस विंडो से इस विंडो को कंप्लीट करने के बाद हम बाहर आते हैं। स्टोन को आप कैरेट, रत्ती या ग्राम में कैलकुलेट कर सकते हैं, जो कि ग्रॉस वेट में से लेस होके नेट वेट बनता है। अभी हमने यहाँ पे कैरेट में लिया हुआ है स्टोन और डायमंड। अब आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे जो ग्रॉस में से लेस होके दोनों का वजन नेट वेट twenty nine point zero eight zero है। इसके बाद हम परचेज सप्लायर ने जो मेकिंग लगाया है यहाँ पे हम वो पुट करेंगे, जैसे थर्टी रुपीज़ पर ग्राम सप्लायर ने चार्ज किया। पॉलिश यहाँ पे परसेंटेज में सपोज किया उन्होंने थ्री परसेंट चार्ज किया। उसका वेट पॉलिश का आप यहाँ पे देख पा रहे हैं और मेकिंग का अमाउंट आप यहाँ पे देख पा रहे हैं राइट साइड में। इसके बाद एक्स्ट्रा गुड्स जैसे सपोज करते हैं टू थाउजेंड रुपीज़ उन्होंने हॉल मार्किंग का चार्ज लगाया है। उसके बाद यहाँ पे डिस्काउंट जो सप्लायर ने दिया है। डिस्क्रिप्शन नरेशन में हम सप्लायर का नाम, कोई आइटम का कोड नंबर या कोई अदर रिमार्क यहाँ पे डाल सकते हैं।
इसके बाद ट्रे नेम हम यहाँ पे पुट करेंगे, जिस ट्रे में वो आइटम रखा जाना है वो उस ट्रे का नंबर या उसका कलर या लोकेशन हमने यहाँ पे इसको सेट किया ट्रे नेम में। इसके बाद सेल डिस्क्रिप्शन हमने यहाँ पे पुट किया कि हमने वो ब्रेसलेट सेल करते वक्त कस्टमर को किस रेट पर देना है, जैसे फिफ्टी रुपीज़ पर ग्राम हम यहाँ पे पहले से ही प्री डिसाइड कर देते हैं। मेकिंग, उसके बाद हमने यहाँ पे प्योरिटी पुट किया, जैसे कि सेवेंटी फाइव अठारह कैरेट वो था, और यहाँ पे परसेंटेज में हमने उनसे जो चार्ज करना है, जैसे सपोज किया कि हमने यहाँ पे सेवन परसेंट चार्ज करना है। पॉलिश एक्स्ट्रा गुड्स का अमाउंट हम यहाँ पे फीड करते हैं, जैसे थ्री थाउजेंड रुपीज़ पर जो हॉलमार्किंग का चार्ज यहाँ पे लगाया था वो चार्ज हमने यहाँ पे लगा दिया। इसके बाद फ़ोटो के ऑप्शन को येस करके हम यहाँ पे फोटोग्राफ भी कर सकते हैं। इस तरह से हम ब्रेसलेट की कोई एक पिक यहाँ पे सिलेक्ट कर लेते हैं। सपोज किया हमने ये सिलेक्ट किया इस तरह से। इस तरह से एक आइटम की एंट्री कंप्लीट हुई। इसको हम सेव करते करके अपने स्टॉक में लेते हैं। यहाँ पे आप लेबल और बारकोड जनरेट कर सकते हैं उसी टाइम, जैसे हमने यहाँ पे लेबल पे करते हैं, किस फॉर्मेट में हमने आपको प्रिंट करना है वो हमने यहाँ पे किया और सिलेक्ट किया, फॉर्मेट सेलेक्ट किया। इसके बाद हमने कितने प्रिंट देने हैं और यहाँ पे हम कंट्रोल लूप से कमांड दे सकते हैं। इसका एक प्रीव्यू हम देखते हैं लेबल का। इस तरह से ये हमारे स्टॉक में इन हो गई। अगर हम देखना चाहते हैं स्टॉक स्टेटस के अंदर जाएंगे, हमने डायमंड ब्रेसलेट यहाँ पे सिलेक्ट किया, उसका टोटल पीस वज़न यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। एंटर करके ये रेफरेंस डिटेल में हम देखेंगे तो ये हाँ वो बारकोड नंबर था D I double zero double zero zero three. ये इसकी इंफॉर्मेशन है कंप्लीट, सप्लायर का नाम जो कि अभी हमने परचेज किया है। अब हम उस आइटम का सेल देखेंगे कि सेल किस तरह से की जा सकती है। हम सेल पे क्लिक करेंगे, करंट डेट यहाँ पे पुट करेंगे, उसके बाद कस्टमर नेम सेलेक्ट करेंगे, टाइप में सेलेक्ट करेंगे वन परसेंट या retail इनवॉइस। उसके बाद हम यहाँ पे उसका बारकोड नंबर स्कैन करेंगे मशीन से, बारकोड स्कैनर से, जैसे कि D I double zero double zero three. इस तरह से ये आइटम यहाँ पे ऑटोमेटिकली स्टॉक से उठ के आपके सेल इनवॉइस में प्रेजेंट हो जाएगी। यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे हैं राइट एरो से मैंने इसको ओपन किया है। रेट प्री डिसाइडेड मैंने two days gold rate fix किया था जो कि ट्वेंटी नाइन हंड्रेड रुपीज़ था। सभी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे सेल वाली जो हमने सेट की हुई थी वो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं।
अब हम इसको सेव करेंगे और इसका मोड ऑफ पेमेंट में जैसा कि यहाँ पे हमने थर्टी थाउजेंड रुपीज़ हमने कैश लिया है और क्रेडिट कार्ड से हमने कार्ड का नंबर पुट किया और क्रेडिट कार्ड का अमाउंट हम यहाँ पे पुट करते हैं। सपोज़ करते हैं कि ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ हमने यहाँ पे क्रेडिट कार्ड से स्वैप करवाया। फिर चेक दे सकते हैं, चेक नंबर यहाँ पे पुट करके और बाकी रेस्ट ऑफ अमाउंट हम यहाँ पे चेक से ले सकते हैं टू फाइव फोर। इस तरह से हम यहाँ पे इसको सेव करेंगे। इस बिल का प्रीव्यू हम देख सकते हैं एफ की प्रेस करके इस तरह से। इस तरह से सेल कंप्लीट होती है। आइए हम नेक्स्ट चलते हैं item sale purchase report section में। आ, मैं आपको एक रिपोर्ट प्रेजेंट कर रहा हूँ, जैसे कि डेली रिपोर्ट्स में हम जाएंगे आइटम सेल परचेज समरी में। अगर हमने सेल समरी देखनी है हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, हम यहाँ पे डेट सेलेक्ट करेंगे, किस डेट से किस डेट तक की हमें रिपोर्ट चाहिए। अगर टैग डिटेल चाहिए तो टैग डिटेल हम यहाँ पे येस रखेंगे, अदरवाइज नो रखेंगे। रिपोर्ट फॉर किस चीज़ के लिए रिपोर्ट तो आप देख पा रहे हैं, देखने जा रहे हैं, जैसे कि सेल के लिए। स्टॉक लेस के ऑप्शन को यहाँ पे आप येस नो ओनली कर सकते हैं अगर आप जो आप रिपोर्ट देखना चाहते हैं। जैसे कि व्यू करके देख पा रहे हैं हम, यहाँ पे हमने जो सेल की थी वो यहाँ पे आपको उसका gross weight net weight amount यहाँ पे प्रेजेंट हो रहा है और इनका टोटल नीचे। आइए अब हम देखते हैं कारीगर की जो प्रोसेस है वो कैसे कंप्लीट की जा सकती है। सबसे पहले कारीगर इशू पे क्लिक करेंगे। आ, हम तपन कारीगर को सिलेक्ट करते हैं। आ, हमने उनको ऑर्डर दिया है बनाने के लिए। सबसे पहले हम यहाँ पे प्योर गोल्ड अपने स्टॉक में से इशू करेंगे। सपोज करते हैं हम उनको 50 ग्राम ग्रॉस वेट इशू करते हैं जो कि एक फाइन गोल्ड है। उसके बाद फिर हम कुछ डायमंड उनको इशू कर रहे हैं जो कि 20 कैरेट उसका वज़न है और इसका हम 100 पीसेस उनको दे रहे हैं 20 कैरेट वज़न के। इस तरह से हमने दो चीज़ें उनको इशू की हैं। हम यहाँ पे स्टोन भी उनको इशू कर सकते हैं। हमने ये एंट्री सेव किया, एस्केप करके बाहर आके देखेंगे हमने। आ, अब हम उनसे तपन कारीगर से रिसीविंग लेंगे जो उन, उन्होंने ऑर्नामेंट बना के दिया है। तपन कारीगर सेलेक्ट करने के बाद हम यहाँ पे आइटम सेलेक्ट करेंगे। जैसे ही हमने डायमंड बैंगल हम यहाँ पे सिलेक्ट किया, जो भी बारकोड नंबर हम यहाँ पे देना चाहते हैं उसका बारकोड नंबर हम यहाँ पे एडिटिंग कर सकते हैं, जैसे D B triple zero four. अब डायमंड का एक सेट हमारे पास आया है जिसका वजन 40 ग्राम है और जिसकी प्योरिटी 22 कैरेट है, जिसमें 2 कैरेट का डायमंड लगा हुआ है और जिसके 10 पीसेस लगाए गए हैं। सेल रेट हम यहाँ पे डिफाइन कर सकते हैं थर्टी थाउजेंड रुपीज़ पर ग्राम जैसे कि।
इसके बाद हम यहाँ पे स्टोन का वेट अगर हो तो वेट, स्टोन का वेट पुट कर सकते हैं। आ, फिर यहाँ पे पॉलिश जो कि वेस्टेज कारीगर लेता है वो हम यहाँ पे डिफाइन कर सकते हैं। सपोज करते हैं उनको कारीगर ने यहाँ पे चार्ज किया टू परसेंट। मेकिंग अगर पैसे में चार्ज करते हैं कारीगर तो हम यहाँ पे आ, पैसों में डाल सकते हैं, जैसे ट्वेंटी रुपीज़ पर ग्राम। इस तरह से यहाँ पे सेल डिस्क्रिप्शन पुट कर सकते हैं जैसा कि हमने पहले दिखाया है। इस एंट्री को हम यहाँ पे सेव करते हैं। सेव करने के बाद यहाँ पे लेबल बार कोडिंग जनरेट कर सकते हैं। अब हम उनकी पेंडिंग देखेंगे कि तपन कारीगर के पास में कितना मेटल पेंडिंग रह गया। आइए नेक्स्ट चलते हैं किट्टी और गिरवी पार्ट पे। सबसे पहले देख किट्टी पार्ट से हम किट्टी ऑन कर सकते हैं। सबसे पहले किट्टी ग्रुप बनाया गया है। किट्टी ग्रुप में आप जिस कमेटी या चिट फंड ओपन किया है जिस नाम से आपको आपने वो ग्रुप नेम हम यहाँ पे डालेंगे। उसके बाद अमाउंट, यानी जितने महीने के लिए कोई कस्टमर पे कर रहा है और जितना अमाउंट वो पे कर रहा है उन दोनों को मल्टीप्लिकेशन आप यहाँ पे डालेंगे। जैसे कोई कस्टमर हज़ार रुपये बारह महीने के लिए पे करता है तो यहाँ पे बारह हज़ार रुपये उसका किट्टी अमाउंट डाला जाएगा। उसके बाद स्टार्ट डेट, किस डेट से वो किट्टी स्टार्ट कर रहा है, और टोटल नंबर ऑफ मंथ्स यानी ट्वेल्व मंथ्स। एंड डेट यहाँ पे हम डालेंगे, जैसे कितनी कब एंड हो जाएगी वो ऑटोमेटिकली ये सिस्टम उसको एंड डेट बताता है। ईएमआई जैसे कि हज़ार रुपये, पेमेंट डेट किस डेट को वो पेमेंट कर रहा है या किस वीक के कौन से डे को वो पेमेंट करेगा, तो ये सब डिटेल्स हम यहाँ पे डालेंगे। इसके बाद लेजर मास्टर हमने ऑप्शन दिया है। आप यहाँ पे लेजर का नाम, उन किस किट ग्रुप में, आ, किस किट, किट्टी ग्रुप में है वो, या उनका एड्रेस क्या है, डेट ऑफ बर्थ क्या है, एनिवर्सरी क्या है, और उनका फोटोग्राफ है आप यहाँ पे या कोई डॉक्यूमेंट्स उनका अटैच कर सकते हैं। आप यहाँ पे उनका लेजर प्रिंट कर सकते हैं, उनका कार्ड प्रिंट कर सकते हैं। इस तरह से यहाँ एंट्री को सेव करेंगे। फिर किट्टी एम आई एंट्री में आप उनसे ट्रांजेक्शन्स में जो ई एम आई वो पे कर रहे हैं वो आप यहाँ पे उनको ले सकते हैं कि सबसे पहले किट्टी ग्रुप को सिलेक्ट करते हैं, उसके बाद किस लेज़र को आप सेलेक्ट करना चाहते हैं वो यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद ऑटोमेटिकली ये अमाउंट उसका ई एम आई अमाउंट यहाँ पे रिप्रेजेंट करता है और इस एंट्री को आप सेव करके उसका प्रिंट आउट निकाल के आप उनको दे सकते हैं। इसके बाद किट्टी ग्रुप लिस्ट, यानी वो ज्वेलर्स कौन कौन सी किट्टी उनके पास से उन्होंने ओपन किया है और कितने अमाउंट की कब स्टार्ट होगी कब एंड होगी, वो सब डिटेल्स आप यहाँ पे देख सकते हैं। मेंबर लेजर, यहाँ पे आप मेंबर वाइज रिपोर्ट देख सकते हैं कि किस किट्टी के कौन से मेंबर्स की कितनी कितनी किस्तें आई हैं और कितनी उनकी पेंडिंग है। किट्टी कंसोलिडेटेड रिपोर्ट है। आप यहाँ पे किट्टी वाइज रिपोर्ट देख सकते हैं कि सपोज करो मैं महालक्ष्मी किट्टी की आपने देखना है कि महालक्ष्मी किट्टी के कौन कौन से लेजर्स हैं और किसने कितने अमाउंट, कितने इंस्टॉलमेंट पे किए हैं और कितनी पेंडिंग है उनकी। यहाँ पे किट्टी ब्लैंक रिसीट आप प्रिंट कर सकते हैं। पेड रिपोर्ट आप यहाँ पे देख सकते हैं किसने पे किया है, किसने पे नहीं किया है। ड्रॉ रिपोर्ट आप यहाँ पे देख देख सकते हैं। एसएमएस फैसिलिटी हमने यहाँ पे दी है, आप एसएमएस कर सकते हैं। जो कोई भी कस्टमर ज्वाइन करता है किट्टी को, उसको एसएमएस भेज सकते हैं, वेलकम एसएमएस भेज सकते हैं, पेमेंट एसएमएस भेज सकते हैं, जिसकी पेमेंट आ चुकी है उनको थैंक्स भेज सकते हैं। आ, किसी का ड्रॉ निकलता है तो उनको एसएमएस भेज सकते हैं आप। किसी की किट्टी का स्टॉप हो होती है तो आप उसको एसएमएस भेज सकते हैं। किसी के अगर पेमेंट नहीं आई है तो आप उनको एसएमएस भेज सकते हैं। यहाँ पे ये सब एसएमएस का सेटअप दिया हुआ है। एसएमएस टू अनपेड पेमेंट्स, जिसकी पेमेंट नहीं आई है आप उन सबको लेजर्स को, मेंबर्स को एसएमएस भेज सकते हैं। इसके अलावा किट्टी में इजी करने के लिए किट्टी को, सॉफ्टवेयर को आप जो मेंबर्स का डेटा है वो एक्सेल में बना के आप इसको इंपोर्ट कर सकते हैं या इसमें जो डेटा है उसको आप एक्सेल में एक्सपोर्ट कर सकते हैं। इस तरह से किट्टी कंप्लीट होती है। नेक्स्ट चलते हैं गिरवी सेक्शन में। गिरवी सेक्शन में कोई भी ज्वेलर्स किसी भी कस्टमर को एक पर्टिकुलर पीरियड के लिए पर्टिकुलर इंटरेस्ट पर अमाउंट प्रोवाइड करवाते हैं। उसके लिए यहाँ पे हमने ऑप्शन दिया हुआ है। सबसे पहले ग्रुप मास्टर, यानी कि जो Jewelry वो गिरवी रख रहे हैं उसका ग्रुप क्या है, गोल्ड ग्रुप है या डायमंड ग्रुप है। इस तरह से यहाँ पे क्रिएशन कर सकते हैं। बैंक मास्टर में आप बैंक क्रिएट कर सकते हैं। टर्म्स एंड कंडीशंस, हर एक ज्वेलर्स की कुछ टर्म्स होती हैं वो आप यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। इसके बाद प्रोडक्ट क्रिएट कर सकते हैं कि कौन सी Jewelry वो गिरवी रख रखने जा रही हैं वो आप यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। उसके बाद कस्टमर मास्टर, आप यहाँ पे कस्टमर का नाम, उनका, उनके फादर का नाम, एड्रेस, फ़ोन नंबर, ये सब डिटेल्स फ़ोटोग्राफ के साथ में या डॉक्यूमेंट्स के साथ में आप फीड कर सकते हैं। उसके बाद डील मास्टर में आप उनसे डील सेट कर सकते हैं, जो उन्होंने Jewelry रखी है वो कितने वेट की है, उसमें उसकी क्या एस्टिमेटेड वैल्यू है और कितने इंटरेस्ट पर उन्होंने पे किया, अमाउंट दिया है और कितने महीने के लिए उन्होंने दिया, ये सब डिटेल्स आप यहाँ पे डाल के इसको प्रिंट भी कर सकते हैं इस डील को। इसके बाद जब कभी कस्टमर वो इंटरेस्ट देने आते हैं तब आप उनसे इंटरेस्ट ले सकते हैं ट्रांजैक्शन के अंदर, और किस डेट को जो इंटरेस्ट लेंगे, किस कस्टमर से लेंगे, वो ऑटोमेटिकली सिस्टम आपको बताता है कि उनका कितना पेएबल बनता है करंट डेट तक। इस तरह से हमने यहाँ पे बैंक और कैश दोनों दिया हुआ है, आप मोड ऑफ पेमेंट दोनों यूज़ कर सकते हैं।
इसके बाद कोई रिपोर्ट देखनी है कि कोई कस्टमर गिरवी कितने दिन से पेंडिंग है किसी कस्टमर की गिरवी और कितने दिन हो चुके हैं, वो सब रिपोर्ट आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसका व्यू कर सकते हैं, रिपोर्ट का प्रिंट आउट ले सकते हैं। उसके बाद अगर आप देखना चाहते हैं किट्टी स्टॉक रिपोर्ट कि आपके पास में जो गिरवी स्टॉक रखा हुआ है वो उसकी वैल्यू क्या है या वो कितने अमाउंट का है, उसकी वैल्यू क्या थी और आज की डेट में उसकी क्या वैल्यू है, ये दोनों रिपोर्ट्स आप यहाँ से दे सकती हैं। इसके बाद डेली कैश मैनेजमेंट की रिपोर्ट है। आप डेली का कैश मैच कर सकते हैं कि आपने पेमेंट कितना दिया है और इंटरेस्ट कितना आया है, उनका डिफरेंस कितना बनता है, वो सब रिपोर्ट आप यहाँ पे देख सकते हैं। इस तरह से गिरवी सेक्शन समाप्त होता है। धन्यवाद।